Okay, thank you Pulkit ji. चलो पुलकित जी को बाय बाय और आप बच्चों का welcome. बच्चों आप देख रहे हैं rojgar with Ankit चैनल हर रोज़ की तरह, और शाम के सवा सात बजे हमारा Delhi Police Driver का ड्राइविंग स्किल्स में एक Vehicle Maintenance, ड्राइविंग स्किल्स तो चलाने की भी होती है, पर चलाने के साथ आप व्हीकल का ध्यान भी रखोगे तो Vehicle Maintenance का पार्ट हम रोज़ की तरह स्टार्ट करते हैं। तो कौन-कौन है आज हमारे साथ? कपिल, रजनी, टीकम जी, M L M, M L A है या एम एल एम है, है ना? इंद्रेश जरा क्लैरिफाई करें कि आप एम एल ए हैं या एम, एम एल एम हैं, ठीक है। जय हिंद सभी को, राम राम। झुंझुनू, अच्छा रजनीकांत झुंझुनू से है, अच्छा अच्छा, यहाँ भी रजनीकांत पाए जाते हैं झुंझुनू राजस्थान में भी, है ना। हम तो बहुत दूर सोच रहे थे साउथ इंडिया में। तुषार, विजेंदर, पंकज कश्यप 1500 मीटर, आ, ये इतना लंबा थोड़ा कैसे नाम होता है भाई, क्या राज है ये? बलवंत धामा, टाइम का थोड़ा इशू रहता है। अमरदीप टाइम की क्या दिक्कत होगी बच्चे बताओ, ठीक है ना। तो बच्चों आप सभी को नमस्कार, ठीक है ना। राहुल गुज्जर का जवाब दे दो, राहुल गुज्जर है कहाँ पे? <clears throat> दिखाई तो नहीं दे रहा। ड्राइवर की बुक अच्छी है बच्चों, फ्लिपकार्ट पे आई हुई है, आप खरीद सकते हैं और पढ़ सकते हैं, अपने नोट्स भी बना सकते हैं या बुक्स में अंडरलाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। दिल्ली पुलिस में सी टेट, सी टेट कौन लिख के चला गया? विनोद यादव कह रहा है हमारा कमेंट पढ़ लीजिए। हाँ हमने पढ़ लिया आपका कमेंट, ठीक है। थोड़ा टाइम नहीं मिल पाता। अच्छा यूपी पुलिस में जॉब कर रहे हैं अमरदीप, अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, हमारी जो क्लास है वो लाइव के बाद देख लिया करें, आपको उतना ही फ़ायदा होगा जितना लाइव में होगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलिए स्टार्ट करें, ठीक है। फौजी, इंद्रेश, मनीष, अरविंद, हम स्टार्ट करते हैं अब। देखो आज ये आपको ये डिस्क आपने बाइक में तो बहुत देखा होगा, हो सकता है आपने गाड़ी में भी ध्यान किया हो इस टाइप का, और ये डिस्क लगी हुई ऐसा देखा होगा आपने। तो मतलब ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में हम बात कर रहे हैं, क्योंकि अगर गाड़ी अगर हमें देखो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है ये। अब मुझे नहीं पता आपके एग्ज़ाम में ब्रेकिंग सिस्टम से कितने क्वेश्चन आएँगे, एग्जामिनर पर डिपेंड करता है, बट जब आप जॉब लग जाएँगे उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ये है आपका। और जो तैयारी नहीं भी कर रहे, जिनको नहीं भी लगना ड्राइवर ना, तो अपनी गाड़ी तो ड्राइव करते हैं, तो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है ब्रेकिंग, ठीक है ना। तो ब्रेक अगर आप ठीक सही समय पे लगा दें तो कई बार वो आपकी ज़िंदगी बचा देते हैं, है ना। तो इसकी नॉलेज भी होनी चाहिए और सही समय पे ब्रेकिंग अप्लाई भी करनी चाहिए और स्पीड भी कम रखें ना। ब्रेक गाड़ी को रोकना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको चलाने से भी ज़्यादा, ठीक है ना। चलाना तो हर कोई चला लेगा, रोकना सीखो गाड़ी को, बस यही सब कुछ है, है ना। यही गीता का सार है कि गाड़ी को रोकना सीखो मेन ड्राइविंग में, ठीक है।
तो पुलकित जी कह रहे हैं प्यारे बच्चों, हो हो कितने प्यारे बच्चे हैं ये हैं। पुलकित जी का प्यार आ रहा है कि अच्छा उन्होंने लिंक दिया है, ठीक है, फ्लिपकार्ट पे। अच्छा अरविंद का बर्थडे आज, अरे भाई अरविंद आपको बहुत बहुत बधाइयाँ जन्मदिन की, ठीक है ना। तो हलवा पूरी खीर वगैरह जो भी है आप बनाओ, हमारे नाम की भी खाओ, ठीक है ना। ये समझो कि हमारे पास भी पहुंच गई और आप ज़िंदगी में खूब तरक्की करें। रोज़गार की जो आपकी दौड़ है वो बहुत जल्दी पूरी हो, सफलता के मुकाम पे आप पहुँचें, ऐसी दुआ हम करते हैं, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करें। <laughs> अच्छा, दिल्ली पुलिस में कैटेगरी लागू है? कैटेगरी तो लागू हर किसी में होती है। अच्छा, महाराष्ट्र से भी हैं, वेरी गुड सुमित। चलिए फिर स्टार्ट कर देते हैं हम, काफ़ी बातें हो चुकी हैं इसमें। देखो ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात करें तो हम स्टार्टिंग में मैकेनिकल ब्रेकिंग सिस्टम में आ जाते हैं, फिर उसमें ड्रम होता था, फिर डिस्क होती थी, हाइड्रोलिक हाइड्रोलिक ब्रेकिंग सिस्टम, फिर एयर ब्रेकिंग सिस्टम, और ऐसे करते करते मतलब बहुत आगे तक बात चली गई। सिस्टम ऐसा भी गाड़ियों में आ गया कि आगे गाड़ी आ रही है तो गाड़ी अपने आप ही रुक जाती है, अगर आप ब्रेक अप्लाई ना भी करो तो। आजकल इतनी तरक्की इस सिस्टम में हो चुकी है, ठीक है ना। चलिए तो मैकेनिकल Brake System की बात कर देते हैं हम। इनिशियल पॉइंट पे बहुत ही साधारण तरीके से हम शुरुआत करें तो एक ब्रेक पेडल आपने देखा होगा, ये गाड़ी के आपके केबिन वाले अंदर वाले हिस्से में होता है, इंजन वाले बोनेट वाले में नहीं आपके होता है। आपके पास यही आपको सिर्फ दिखाई देता है, इसी को आप दबाते हो गाड़ी रुक जाती है। उसके इसको दबाने के बाद क्या होता है वो आपको शायद नहीं पता, मैं शायद क्यों यूज़ कर रहा हूँ कि कुछ बच्चे हो सकते हैं जिनको बहुत अच्छी जानकारी भी हो, ठीक है ना। तो सनी राजपूत हमारे साथ हैं हरियाणा से, ठीक है। पेड कोर्स राजवीर पटेल बड़े इंटरेस्टेड लग रहे हैं कि पेड कोर्स कब चालू होगा। पढ़ाई तो हो ही रही है, कोई बात नहीं, पेड कोर्स का क्या करेंगे। और बाकी पेड कोर्स आपके फार्म आएंगे जून में, जून एंड में सताईस जून को शायद, तो फार्म आएंगे उसके आसपास पेड कोर्स आपका आ जाएगा। तो जब इस ब्रेक पेडल को हम अप्लाई करते हैं, ठीक है ना, तो इसका मैकेनिकल सिस्टम ऐसा होता है कि जब इसको यूं करते हैं तो ये इसको पुश करता है ऐसे, तो इसका फिर प्रभाव इस लीवर के माध्यम से इसके ऊपर पड़ता है, कैम के ऊपर, ठीक है ना। ये आपका सी ए एम है कैम, और ये है ना इस पोजीशन में है जैसे ऐसे, तो इस पोजीशन के बजाय ये तिरछा हो जाएगा यूं, ठीक है। तो जैसे ही ये यूं है, इसको यूं करेगा तो आपको ये पोर्शन दिखाई दे रहा है, ये दो प्लेट लगी हुई है इधर, ठीक है ना, ये दो प्लेट, इनको क्या बोलते हैं बच्चों, ये रहा इनका नाम ब्रेक शू, ठीक है ना। अगर मैं हिंदी में लिखूं तो मैं ब्रेक शू ही लिखूंगा, या ब्रेक जूता <laughs> एस एच ओ ई है तो ब्रेक जूता, ठीक है, जो भी आप समझे। तो ब्रेक शू जो है ये दो प्लेटें ऐसे लगी हुई हैं इस टाइप से, यूं और यूं। अब इसके बीच में ये ऐसे यहाँ पे लगा हुआ है पिस्टन, ठीक है, या कैम कह लो इसको, कैम।
सही नाम तो इसका कैम ही है। अच्छा, कैम जैसे ही इस पोजीशन के बजाय इस पोजीशन में ऐसे मूव करेगा यूँ, तो इधर दबाव देगा ये, तो इधर वाला हिस्सा ऐसे टकराएगा और इस तरफ से उधर भी दबाव देगा, इधर भी दबाव देगा और उधर भी दबाव देगा, दोनों को दबाव देगा। जैसे ये ऐसे होगा ना, यूँ होगा तो इधर वाली को तो ऊपर वाला हिस्सा दबाव देगा और इधर वाले को यहाँ से नीचे से ये दबाव देगा। तो फिर क्या होगा कि ये पोजीशन इधर जाएगी, तो यहाँ पे आपकी काले वाली दिखाई दे रही है, ये ये है ब्रेक लाइनिंग, ये रही, ठीक है, ब्रेक आपकी लाइन है यहाँ पे, ब्रेक लाइन, ठीक है, पतली सी होती है, इसके ऊपर लेयर चढ़ी हुई। तो ब्रेक लाइन को धकेलेगा और ब्रेक लाइन टकराएगी किससे, आपके इसके ड्रम से। ब्रेक जो ड्रम होता है ये बाहर वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, इस ब्रेक ड्रम से जैसे ही टकराएंगी तो फ्रिक्शन होगा, घर्षण होगा ना। जैसे एक चीज़ ये जो चक्का, ये ड्रम घूम रहा है और ड्रम से ऐसे टकराएगी तो वो जल्दी से उसको रोकेगी, ठीक है ना। तो ये ड्रम रुक जाएगा। और ड्रम जुड़ा किससे होता है आपका, मैं इसको अगर इसको समझाऊं अगर सिस्टमेटिकली, तो पहले आपने ब्रेक पैडल अप्लाई किया, मान लेते हैं ब्रेक पैडल अप्लाई किया, उससे आपका ये फोर्स जो है, बल जो है, वो कहाँ पे गया, वो गया आपका लीवर के ऊपर। और लीवर से फिर कहाँ पे गया, देखो आगे अगला स्टेप, लीवर से ये यहाँ चला गया कैम के ऊपर, और कैम जो सीधा था वो क्या हो जाएगा, तिरछा हो जाएगा। और जब कैम तिरछा होगा इसकी बजाय यूं, तो ऊपर से इधर वाले ब्रेक शू को वो धक्का देगा और नीचे से इधर वाले ब्रेक शू को वो धक्का देगा, तो इधर वाला ब्रेक शू इधर जाएगा और ये जाएगा। तो कौन मूव करेगा, देखो ब्रेक शू जो है ना, ब्रेक शू वो मूव करेगा किस तरफ, बाहर की तरफ, ठीक है। और वहाँ पे क्या लगा हुआ है आपके पास, ब्रेक लाइन लगी हुई है उसके ऊपर, लेयर, ठीक है ना। तो ब्रेक लाइन भी बाहर की तरफ मूव करेगी, किस तरफ करेगी वो, वो करेगी आपकी ब्रेक ड्रम की तरफ, ब्रेक ड्रम की तरफ। अब ब्रेक ड्रम क्या हो जाएगा, ब्रेक ड्रम आपका रुक जाएगा, ये बात भी सही है। अब ब्रेक ड्रम जो है वो जुड़ा हुआ है, वो किस किससे जुड़ा हुआ है, वो आपका व्हील से जुड़ा हुआ है, पहिए से, ठीक है ना। तो पहिया क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। तो पहिया रुकेगा तो गाड़ी आपकी रुक जाएगी। ऐसे ये सिस्टम काम करेगा, ठीक है। तो ये सबसे साधारण सिस्टम है ब्रेकिंग का, इसको आप समझ सकते हैं, ठीक है ना, कैसे कैसे चीज़ें जा रही हैं। आपको इन पुर्जों का पता होना चाहिए, तो वो पुर्जे भी देख लेते हैं धीरे धीरे हम। यहाँ पे एक स्प्रिंग भी लगा हुआ है, आपको लिखा हुआ है यहाँ पे दिखाई दे रहा हो, तो ये स्प्रिंग, ये वाला, ये क्यों है कि एक बार आपने गाड़ी को रोक तो दिया, पर क्या आपको वहीं रहना है, घर बसाना तो नहीं है। गाड़ी को आप ब्रेक छोड़ोगे, पैडल छोड़ते ही जो आपके बाहर की तरफ आपके ब्रेक शू, ब्रेक लाइन जो ड्रम के बिल्कुल चिपक रहे थे, तो जो फोर्स की वजह से बाहर गए थे, है ना, जोर लगा था तो बाहर गए थे। अब आपने ब्रेक पेडल हटाओगे तो जोर नहीं लग रहा अब, तो जो स्प्रिंग है वो अंदर की तरफ खींच लेगा अपने आप को, है ना। जैसे कोई स्प्रिंग को आप जोर लगाते हो तो एक बार इधर जाता है वो, पर जैसे छोड़ देते हो तो स्प्रिंग की अपनी पावर से वो बाहर आ जाता है। तो वैसे ही क्या करेगा कि ये अपनी तरफ इनको खींच लेगा, ताकि जो ड्रम है उसको ब्रेक शू और ब्रेक लाइन छोड़ दे, ड्रम फ्री हो जाए, ड्रम घूमने लगे, गाड़ी घूमने लगे, ठीक है। चलिए आगे हम देख देते हैं। पार्किंग ब्रेक मैकेनिकल ब्रेक कहते हैं। हाँ हाँ बिल्कुल, पार्किंग ब्रेक मैकेनिकल ब्रेक तरीके का ही होता है। ये जो पार्किंग ब्रेक होता है ना, जो हैंड ब्रेक भी कह देते हो आप लगाने वाला। चलिए अब इसमें हम कुछ पोर्शन इसका देख लेते हैं। अभी हमने ब्रेक अप्लाई करके देखा था, और पुर्जे कौन कौन से लगे होते हैं देखो इसमें। इसमें सबसे मैं बाहर वाले की बात करूं तो ये मान लो हो गया आपका ड्रम, सबसे बाहर वाली लाइन, ठीक है। ड्रम के अंदर ये वाली लेयर जो होगी आपकी, ये वाली लेयर, आ, ये वाली लाल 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 के ऊपर लाल चलता भी नहीं है, चलो कोई और कलर देखते हैं हम, ब्लैक चल जाएगा। ये लाल वाली लेयर जो है ये ब्रेक शूज़ आपको दिखाई दे रहा होगा, अगर नहीं दे रखा दे रहा तो मैं हिंदी में लिख देता हूँ, ठीक है, ब्रेक शूज़। उसके अलावा आपके पास एक हरी सी लाइन है, ये रही, ठीक है ना, हरी लाइन आपको दिखाई दे रही होगी। ये कौन सी लाइन है आपकी? ये है आपकी ब्रेक लाइन, ब्रेक लाइन। और कौन सा पार्ट था हमने देखा तो ये आपका स्प्रिंग था, यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक स्प्रिंग, यहाँ भी स्प्रिंग है, ये वाला स्प्रिंग हो गया आपका। और यहाँ पे ये कह रहा है कि पार्किंग ब्रेक केबल, यहाँ केबल आती है इसके पास, यहाँ केबल वो कहाँ से आती है? जो आपका हैंड ब्रेक होता है ना, हैंड ब्रेक भी तो गाड़ी को रोकता ही है, वो धीरे धीरे रोकता है ताकि आप नीचे की तरफ ढलान में ना चले जाओ, गाड़ी खड़ी कर सको, गाड़ी पीछे ना जाए, कोई धक्का मारे तो आगे ना जाए, है ना। थोड़ी कम फोर्स होती है हैंड ब्रेक में नॉर्मल ब्रेक से, ठीक है। तो हैंड ब्रेक की भी केबल यहीं पे आती है ताकि वो इसको ब्रेक शू को बाहर करके रोक सके, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा और क्या है इसमें, यहाँ पे देखो एक यहाँ पे व्हील सिलेंडर लगा हुआ है, व्हील सिलेंडर, इसमें आपका क्या आ जाएगा, आ, ऐसे किसी में तो क्या होता है कि पिछले में हमने कैम किया था, कैम, जो कैम अगर यूँ तिरछा होगा मैकेनिकल ब्रेक में तो वो ब्रेक शू को रोक देगा। व्हील सिलेंडर इसमें क्या होता है कि इसमें आपका आ, ब्रेक फ्लूइड आता है, ब्रेक फ्लूइड मतलब एक तरह का तेल लगा लो या द्रव लगा लो, द्रव पदार्थ होता है वो इसमें आता है और वो इसको बाहर की तरफ यूँ करता है पुश, ठीक है ना। तेल उसमें ज़्यादा आएगा तो वो यूँ करेगा बाहर की तरफ पुश, बाहर की तरफ पुश पुश करेगा ना, तो ये फिर आपकी जो ब्रेक शू लगे हुए हैं ये आपके लगे हुए हैं ब्रेक शू और आपके ब्रेक लाइन्स होती हैं वो। यहाँ पे ये सिलेंडर लगा हुआ है, ये इसको बाहर की तरफ मूव करेगा तो ब्रेक शू इधर होंगे, इधर होते ही ये यहाँ पे कौन क्या लगा होता है आपका ड्रम लगा होता है, बीच में लाइन होती है, तो ये रोक देगा गाड़ी को, ड्रम को रोक देगा, ठीक है ना। हाँ, ऑयल कह लो आप, ठीक है। तो ये ड्रम ब्रेक इसने लिखा हुआ है, यहाँ नीचे देखो, ये इसका कुछ हिस्से थे, पार्ट्स थे, क्योंकि ये बड़े कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, आप रोज़ सुबह शाम इनको कोई देखते नहीं है, है ना, खाना खाने वक्त, वक्त तो देखेंगे नहीं इन पार्ट्स को, तो इसलिए इनको थोड़ा सा गहन तरीके से देखना ज़रूरी है, इसलिए हम फिर से एक बार देख लेते हैं अलग अलग करते हुए इसको। तो ये हमने अभी पिछली स्लाइड में देखा था, इसमें ये आपका ड्रम हो गया, ठीक है। ड्रम के अंदर ये आपका ब्रेक शू हो गया, ब्रेक शू, ठीक है। इसके अलावा ये क्या है आपका, ये आपकी ब्रेक लाइन हो गई। ब्रेक लाइन जो होती है वो ब्रेक शू के ऊपर होती है, ठीक है। तो सबसे अंदर आपके पास क्या होगा, सबसे अंदर वाले हिस्से में आपके पास ब्रेक शू हो गया, उसके ऊपर आपकी कौन सी आ गई, ब्रेक लाइन, और उसके ऊपर आपके है ड्रम, ठीक है ना। तो जैसे ही ब्रेक शू इधर होगा, ब्रेक लाइन इधर होगी, ड्रम के साथ ये चिपक जाएगी ऐसे, और ड्रम को रोकने की कोशिश करते करते रोक ही लेगी उसको, ठीक है। ब्रेक जूता <laughs> ब्रेक जूता थोड़ा सा कहने में बड़ा हंसी का सा लग रहा है, और तो कोई बात नहीं है ना। ये फिर से एक स्लाइड लगा दी ताकि इन पार्ट्स को आप फिर से देख सको। ये जो आपका ड्रम है, ठीक है ना, ये क्या हो गया आपका ड्रम हो गया। इसके अंदर क्या क्या लगेगा, एक तो आपका ये लगेगा ये जूता, ठीक है ना, ये वाला जूता आपका लगेगा, ब्रेक जूता, ठीक है ना। एक हो गए, एक और एक दो, ठीक है अभी बात। अच्छा, इसके बाद आपका क्या लगेगा, ब्रेक लाइन, जो इस चित्र में इन्होंने दिखाई ही नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं ना, ब्रेक लाइन भी उसके ऊपर लगती है, पतली सी ऐसे लेयर करके आपके ऊपर ब्रेक। हाँ, ये लाइनिंग इसने ऐसे ही लिख दिया, लाइनिंग है नहीं यहाँ पे, खैर, या चिपका रखी है इसने, इसलिए अलग अलग नहीं दिखाई इसने, है ना। इस चित्र में ब्रेक लाइन और ब्रेक शू को अलग नहीं दिखाया, इसके ऊपर ही चिपका हुआ दिखाया, ये रहा लाइनिंग, ठीक है ना, उस शूज़ के ऊपर लगी होती है वो, ठीक है, ताकि ब्रेक शू और ब्रेक ड्रम टकरा के मतलब वो आपस में मतलब घिसावट, ड्रम घिसे ना ज़्यादा, तो ये लाइनिंग घिसती रहती है, लाइन को आप चेंज कर सकते हैं, फिर लाइन घिस जाएगी, फिर लाइन को चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। हाँ, ड्राइविंग टेस्ट संडे को होता है।
ड्राइविंग टेस्ट नहीं होता वो, ये जो दिल्ली पुलिस ड्राइवर का मॉक टेस्ट कह लो, टेस्ट पेपर होता है, वहाँ ड्राइविंग नहीं कराएंगे आपसे, ऑनलाइन करना है। rojgar with ankit ऐप जो है उस पर जाके आप, और भी टेस्ट बहुत सारे होते हैं दिल्ली पुलिस के, यूपी पुलिस के, उसमें ना मॉक टेस्ट होते रहते हैं, वो आप दे सकते हैं, ठीक है। अच्छा, पार्किंग लीवर ये दिखाई दे रहा है आपको, पार्किंग लीवर। भाई अब ये बताओ कि आप पार्क करने के लिए हैंड ब्रेक लगाते हो तब भी गाड़ी को रोकना है, तब ब्रेक थोड़ी लगाओगे, और ब्रेक अगर लगा के रोक लिया आपने तो आप गाड़ी से बाहर कैसे जाओगे, दुकान में जाना है सामान लेने। अब ब्रेक का पेडल हटाते ही ब्रेक तो काम करेगा नहीं। हैंड ब्रेक अच्छा है इस मामले में, वो पूरा कहना मानता है, उसको एक बार लगा दो वो लगा रहता है, ठीक है ना। तो उसका भी एक लीवर यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है ना, ताकि ये लीवर भी थोड़ा सा गाड़ी को रोक सके, रोक के रख सके इसे, ठीक है। Sir you looking like English man, English man कैसे लग रहा हूँ यार मैं <laughs> बताओ किस एंगल से, है ना। तो इसमें देखो अब ये ब्रेक प्लेट लगी हुई है, उसके ऊपर जाके बंद हो जाती है, इसके ऊपर चढ़ जाएगी ड्रम के ऊपर, ठीक है। तो ये कुछ छोटे छोटे पार्ट, ये व्हील सिलेंडर ऊपर दिया हुआ है जो कि आपके ये जूते को यानी ब्रेक शू को यूं धकेलेगा, इनके बीच में यहाँ लगेगा ये सिलेंडर, ये वाला, और इसको यूं धकेल के और ब्रेक लाइन और ब्रेक शूज जाके उससे टकराएंगे अपने किससे, ड्रम से, और ड्रम को रोक देंगे, ठीक है ना। कई बार हर संडे को होता है, कई बार एक संडे छोड़ के एक संडे को होता है, पर बाकी एग्ज़ाम के दिल्ली पुलिस की और भी वैकेंसी निकली हुई है, यूपी पुलिस, उनके होते रहते हैं। मतलब हर संडे को छः सात टेस्ट होते हैं, आप शेड्यूल देख सकते हो। rojgar with ankit आप ऐप पे चले जाइए या rojgar with ankit चैनल पे चले जाइए, उसकी कम्युनिटी के ऊपर लगा होता है शेड्यूल टेस्ट का, हर सैटरडे या संडे को वो डाल देते हैं, ठीक है ना। ये किसका फ़ोन आ गया भाई? <clears throat> किसी दोस्त का है। अच्छा, ये आपने देख लिया, ये छोटे छोटे नट बोल्ट भी होते हैं, इसमें एक स्प्रिंग भी होता है, मैंने कहा था ना ये वाला स्प्रिंग, ये क्या है आपका स्प्रिंग, ये क्या काम करता है भाई? स्प्रिंग जो है कि एक बार आपने ब्रेक पेडल दबाया, ब्रेक पेडल दबाते ही मान लो जो ऑयल जो है वो सिलेंडर में जाएगा, वो प्रेशर बनाएगा और फिर वो सिलेंडर से ऐसे यूं मूव होगा और ये इसको रोक देगा, ठीक है ना। इसको ब्रेक शू को बाहर की तरफ ले जाएगा और जो ब्रेक शू और लाइन जो है वो लाइन टकराएगी ड्रम से, ड्रम को रोक देगी। अब जैसे ही ब्रेक पेडल छोड़ेंगे हम तो वापस अपनी पोजीशन में आ जाए, इसलिए स्प्रिंग होता है। पहले स्प्रिंग चौड़ा हो गया बाहर जाने से, और जैसे ही आप जोर छोड़ दोगे तो स्प्रिंग अपने आप वापस अपनी स्थिति में आ जाएगा। अगर स्प्रिंग ढीला हो जाए तो नया डलवा लो, ठीक है ना। अच्छा, अगला देखो, अब जिनकी टेक्निकल क्यूरी है, फार्म कब भरना, लाइसेंस कब बनवाना, वो वीडियो ख़त्म होती है ना तो वीडियो के बाद में डाल दें, ताकि हमारी टीम भी उसको कमेंट्स को देखती रहती है। वीडियो के बाद कमेंट डाल दें, वो आपको आंसर कर देंगे, ठीक है।
अच्छा, डिस्क ब्रेक ऑपरेशन आजकल आपने देखा है बाइक वगैरह में भी, गाड़ी वगैरह में भी डिस्क ब्रेक काफ़ी पॉपुलर है, है ना। हम देखो, हमने शुरू में बात की आपके मैकेनिकल Brake System की, बहुत पुराना सिस्टम था, ड्रम Brake System जो कि अभी चल ही रहा है, पर बीच बीच में डिस्क ब्रेक भी as a advance braking system की तरह आया हुआ है। बहुत चर्चा आप जानते ही हो, ठीक है ना। हाँ, घनश्याम सही कह रहे हैं कि Ankit सर ने कई वीडियो बना रखी है जो आपको टेक्निकल जानकारी देती है कि क्या क्या आपकी हाइट होनी चाहिए, कितने आपके मार्क्स होने चाहिए, है ना, सब कुछ। तो वो वीडियोज़ आप देख लो, वो बड़ी हेल्पफुल होंगी आपके लिए ना। और उसमें से लिख लो कॉपी में, रोज़ रोज़ भूलते हो इससे, तो अब एटलीस्ट जिसकी तैयारी कर रहे हो लिख लो कि मुझे इन इन चीज़ों की ज़रूरत है, हाइट, दौड़, जो भी है, ठीक है। चलिए, डिस्क हाइड्रोलिक ब्रेक पेडल का नियम पर क्या कमेंट ऊपर चला गया जीतू का, ठीक है। आ, तुषार लास्ट में क्वेश्चन मैं इसलिए नहीं ले पाता क्योंकि पीछे मैं बीमार रहा था ना बहुत दिन, तो बॉडी बहुत कमज़ोर हो गई थी, तो इसलिए मैंने फिर आ, क्योंकि आपकी पढ़ाई भी डिस्टर्ब हो रही थी और मैं क्लास ले नहीं पा रहा था, फिर मैंने डिसाइड किया कि ना लेने से तो अच्छा है कि मैं आधे घंटे की रोज़ क्लास लिया करूँ, ठीक है ना, तीस मिनट की, जो पहले की मैं घंटे की लिया करता था, तो इसलिए मैंने आधे घंटे की क्लास स्टार्ट की है। और उसमें फिर थ्योरी भी कम हो पाती है, तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा ना उस टाइम एडजस्ट नहीं हो पाता, ये बात थी। क्वेश्चन हम प्रैक्टिस सेट में खूब करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। चलिए, अच्छा, इसमें देखो अब डिस्क ब्रेक ऑपरेशन, ठीक है, इसमें चित्र में आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे क्या कह रहा है कि प्रेशर जो है अप्लाई हुआ, यहाँ से आपके पास प्रेशर जो है वो आया, ऐसे आया, यहाँ पे ये पिस्टन लगा हुआ है, ये इसको दबाएगा, पिस्टन इसको दबाएगा। आप जब ब्रेक दबाएंगे, ब्रेक पैड दबाएंगे, तो प्रेशर अगर आएगा तो वो इस पिस्टन को दबाएगा, पिस्टन को दबाएगा और यहाँ से ये दाब किस पे पड़ेगा, यहाँ पे ब्रेक पैड लगे हुए हैं, इसको यहाँ लिख देता हूँ ब्रेक पैड, तो यहाँ पे पैड लगे हुए हैं, घिस भी जाते हैं कई बार, ठीक है ना, बार बार यूज़ करो तो। तो ब्रेक पैड ये साइकिल में भी होते हैं, आपने देखा है ना, रबड़ के से लगे होते हैं साइकिल में, तो ब्रेक के पैड लगे होते हैं, ठीक है, छोटे छोटे, वो बाद में घिस जाते हैं, दोबारा डलवाने पड़ते हैं। तो ब्रेक पैड इसको दबाएंगे तो ये जो आपकी डिस्क या रोटर कह दो इसको, डिस्क भी कह सकते हो, ठीक है, जो किससे जुड़ी होती है, अभी वो जुड़ी किससे होती है, पहिए से जुड़ी होती है, पहिए से।
और पहिए के साथ घूमती भी है वो, ऐसा नहीं है कि डिस्क रुकी रहती है। जैसे जैसे पहिया, आपने गाड़ियों में देखा होगा, बाइक में देखा होगा, वो डिस्क लगी होती है, तो जैसे जैसे पहिया घूमता जाएगा वो डिस्क घूमती जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है तब तक तो। पर जब रोकना होगा तो हम प्रेशर अप्लाई करके ये जो ब्रेक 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 पैड होते हैं ना, तो इससे यूँ लगेंगे और इसको ये रोक लेगा, ठीक है। रोकते ही गाड़ी रुक जाएगी आपकी, ठीक है। इसके ऊपर एक कैलिपर लगा होता है, कैलिपर ऐसे करके यूँ यूँ पूरे सिस्टम को एक साथ जोड़े हुए कि यहाँ से प्रेशर लगे तो इस तरफ अप्लाई हो तो साथ में वो यहाँ भी प्रेशर जाए और इसको भी रोक दे, ठीक है। यहाँ पे एक पिस्टन लगा होता है यहाँ पे, तो इसको दूसरे चित्र में मैं दिखाता हूँ इस कलर का होता है वो। ये देखो ऐसे आपने ऐसे ये स्टील का चमकता हुआ देखा होगा और इसके ऊपर ऐसे कई बार कलरफुल भी देखते हो आप, अलग अलग कलर की। तो ये डिस्क लगी होती है, आप हो सकता है इस कलर की देखते हो, ठीक है ना। ये पूरा हिस्सा जो मैंने बताया था, ये कैलिपर इसके ऊपर जो लगा होता है, ठीक है ना। इसके अंदर ब्रेक पैड लगे होते हैं जो उसको रोकते हैं, ठीक है। ये व्हील हब है ताकि इससे व्हील को जोड़ा जाता है। ये आपका क्या हो गया, डिस्क हो गया ना, डिस्क भी बोलते हैं इसको, रोटर भी बोलते हैं। तो इसको यहाँ से देखो, ये नट बोल्ट रहे, ये रहे, इनसे किससे जोड़ा जाएगा आपको, यहाँ पे पहिए से, तो इसलिए इसको व्हील हब बोलते हैं, ठीक है ना। ये रोटर या डिस्क हो गई आपकी, ये आपको चित्र में दिखाया गया है। यही उसमें पिछले में हम देख रहे थे रोकने का तरीका डिस्क ब्रेक का, ठीक है। अच्छा, डिस्क ब्रेक को थोड़ा सा इसके माध्यम भी इस चित्र में भी समझाया गया है, हम ये और देख लेते हैं। यहाँ पे पैडल भी आपको दिखा रखा है इस चित्र में, ये पैडल है, ठीक है। कौन सा पैडल, ब्रेक वाला पैडल, क्योंकि पैडल तो आपके पास तीन होते हैं गाड़ी में, एक से एक्सीलेटर, फिर ब्रेक और फिर क्लच, ए बी सी, है ना। तो ब्रेक वाला पैडल है, इसको आप दबाओगे, दबाने के बाद ऐसे जो ये पिस्टन है ये वाला, ये इधर मूव करेगा, ठीक है ना। ये क्या है, ये आपका मास्टर सिलेंडर है, ठीक है। मास्टर सिलेंडर से यहाँ से ये इसमें क्या होता है, ब्रेक ऑयल ही लिख देता हूँ फ्लूइड की बजाय ना, समझ में आ जाएगा। ब्रेक ऑयल है, ब्रेक ऑयल यहाँ से रिलीज होगा और यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो ये मास्टर सिलेंडर हो गया और यहाँ पे सिलेंडर टू लिखा हुआ है, इसको बोलते हैं स्लेव सिलेंडर, स्लेव सिलेंडर। और स्लेव का मतलब आप कह सकते हो दास, नौकर, ठीक है ना, नौकर। और मास्टर होता है आपका, मास्टर लिखा है ना यहाँ पे, मास्टर होता है मालिक सिलेंडर, ठीक है। तो मालिक आज्ञा देता है और स्लेव या दास होता है, उसका काम होता है उस आज्ञा को मानना। तो यहाँ से क्या जाएगा, यहाँ से पाइप से तेल जाएगा, ठीक है ना, ब्रेक ऑयल जाएगा। और ब्रेक ऑयल किस में जाएगा, आपके में स्लेव सिलेंडर में जाएगा। स्लेव सिलेंडर के साथ ये पिस्टन इसमें लगा होता है, वैसे पिस्टन यहाँ भी लगा हुआ है, ठीक है ना। तो जब ये बताओ कि जब ऑयल जाएगा, तेल ऊपर से जाएगा, तो तेल प्रेशर तो बनाएगा ना, जैसे आपकी टंकी में ऊपर से पाइप एक नीचे आती है, ठीक है ना, और पाइप को जैसे खोलते हो पानी आता है, पानी अगर ना आए तो आप हाथ लगाओ तो हाथ पे प्रेशर मारता है ना वो, तो ऐसे ये ऑयल आएगा, पर आगे जगह तो उतनी ही है और ये प्रेशर मारेगा पूरा, क्योंकि आपने पैडल मारा है, पैडल मारा है तो पिस्टन इसको आगे धक्का देगा। तो मैंने मारा पैडल पे जूता ऐसे यूँ, और यहाँ पे ये पिस्टन है, अब यहाँ पे तेल है इतना, और इसमें पिस्टन आया, ये इतना बड़ा पिस्टन, ठीक है ना, ये आएगा तो पहले इतनी जगह थी, इतनी जगह में इतनी जगह में पिस्टन आ गया तो तेल जो था वो तो आगे निकलेगा, तेल इतनी जगह में रह नहीं सकता। मान लो वन लीटर ऑयल था तो आधी जगह या तीसरे हिस्से की जगह अगर ब्रेक पिस्टन ने घेर ली तो जगह कम रह गई, तो तेल एकदम प्रेशर से जाएगा, धीरे धीरे नहीं जाएगा वो पानी की तरह, प्रेशर से जाएगा और यहाँ जाके फिर प्रेशर मारेगा। यहाँ पे पहले से ही ब्रेक ऑयल है कुछ तो, ठीक है, उसमें और अगर ऑयल जाएगा तो वहाँ पे प्रेशर पड़ेगा, प्रेशर पड़ेगा तो ये जो आपके पैड लगे हुए हैं, क्या लगे हुए हैं बच्चों, ब्रेक पैड, ठीक है ना, ये दो पैड लगे हुए हैं, ये वाला, ये मान लो दो नंबर, ये मान लो एक नंबर, कैसे ही कह लो, ठीक है। तो ये जो प्रेशर बनाएगा इस क्लिपर के ऊपर, तो ये यूं होगा दोनों तरफ से, तो ये बीच में डिस्क लगी हुई है, या रोटर भी बोल देते हैं इसको, या डिस्क भी बोल देते हैं, ये लगी हुई है, तो इस ये रुक जाएगी दोनों तरफ से, ऐसे करके यूँ कर लेगा वो, और डिस्क रुक लेगी तो डिस्क किससे जुड़ी होती है, पहिए से, ठीक है ना। तो डिस्क अगर मान लो रुक जाती है तो पहिया भी क्या हो जाएगा, रुक जाएगा, और पहिया रुक जाएगा तो गाड़ी रुक जाएगी, ठीक है ना। क्वेश्चन बनाओ बाद में, क्वेश्चन का फिर क्लास लंबी हो जाएगी, अभी मैं क्लास ज़्यादा लंबी ले नहीं पा रहा हूँ, है ना, तबीयत ख़राब रही थी उस वजह से, ठीक है। ये बीच में ये एंटीवायरस वाला कैसे आ जाता है इसके ऊपर बार बार स्क्रीन के। <clears throat> चलिए नेक्स्ट में देखें। अच्छा, ये वाला हमने कर लिया था, मैंने बता दिया था कौन कौन से क्या पार्ट हैं। अच्छा, इसमें भी कुछ चित्र में दिखा रखा है ताकि आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाए। उसमें आपकी एक डायग्राम के रूप में पिक्चर थी, उसमें जो ब्रेक पैड थे वो वैसे नहीं होते जो असली में होते हैं, है ना। तो इसमें असली कैसे दिखता है वो आपको दिखाया गया है। देखो, ये आपकी हो गई डिस्क या रोटर जिसको बोलते हैं, ये हो गई, ठीक है। ये देख लो, ऐसे ये चमकती हुई तो आपने बाइक वगैरह में बहुत देखी होगी ना, कौन से बाइक में, खासकर पल्सर वगैरह आए थे उनमें आई थी स्टार्टिंग में ये, ठीक है। अब पहले से ठीक है तबीयत, मतलब पहले से बेटर फील कर रहा हूँ। वेट लगभग नौ किलो लूज़ हुआ था, कमज़ोरी बहुत हो गई थी, वो पूरा तो नहीं हुआ है पर मुझे लग रहा है तीन चार किलो वेट वापस आ गया है, ठीक है। अच्छा, विकास असली में देखता है, ये देखो यहाँ पे, इसमें पेन दूसरा लेना पड़ेगा हमें, ये ले लेते हैं। ये आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, ये बिल्कुल वैसे दिखाई दे रहे थे ना उस डायग्राम में, तो वैसे नहीं होते, ये यूँ होते हैं थोड़े से यूँ, ठीक है, थोड़े से तो कर्व में, हल्के से कर्व में। ये क्या है आपके ब्रेक पैड हैं, ठीक है। ये देखो कितने सारे यहाँ पे लगे हुए हैं। और ये आपका ब्रेक ऑयल, अगर कम हो जाए ब्रेक ऑयल तो ब्रेक ऑयल डालना पड़ेगा। अगर ब्रेक ऑयल पूरा नहीं होगा, आप जूता दबाओगे, जूता नहीं सॉरी, जूते से आप क्या दबाओगे, क्या दबाओगे जूते से, ब्रेक वाला पैडल दबाओगे। और ब्रेक वाले पैडल से दबाव किस पे पड़ेगा आगे जाके, मास्टर सिलेंडर पे। तो उसमें पिस्टन, पिस्टन है वो मास्टर सिलेंडर को धकेलेगा। उसमें ऑयल कम है तो दबाव पड़ेगा ही नहीं, खाली जगह है, वो कहेगा भाई पिस्टन भाई आ जा तू, जगह है तुम्हारे लिए, तू भी बैठ, तेरे दोस्त को भी बुला ले, है ना। तो दबाव नहीं पड़ेगा, ब्रेक लगेंगे नहीं, तो इसलिए ब्रेक ऑयल पूरा रखना चाहिए हमेशा, ठीक है। अच्छा, संडे को Vehicle Maintenance के क्वेश्चन की क्लास कर दो प्लीज़। चलो सैटरडे संडे को तो मैं रेस्ट करता हूँ बच्चों, कहीं घूमने चला जाता हूँ, इस बार गाँव गया हुआ था, बाकी देखता हूँ शेड्यूल जैसा हुआ ना ज़रूर। अभी आप इतनी चिंता मत करो, अभी तो आपके फार्म भी नहीं निकले हैं, है ना, एग्ज़ाम काफ़ी दूर है, हम कर लेंगे, मतलब एग्ज़ाम में हमारे पास टाइम है, ठीक है। अच्छा ये क्या है देखो, हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक ब्रेकिंग सिस्टम को इन्होंने दिखाया गया है। इसमें यह हाइड्रोलिक, इसमें क्या करता है कि इसमें एक मास्टर सिलेंडर होता है। मास्टर सिलेंडर है, जैसे ही आप ब्रेक पेडल यहाँ से दबाओगे, ठीक है ना, ये यूँ दबाओगे तो इसमें प्रेशर क्रिएट होगा और मास्टर सिलेंडर फिर आगे क्या करेगा, ये देखो पाइपें जा रही हैं, दो टायर यहाँ हो गए और दो टायर यहाँ, मतलब ये पहला टायर है, दूसरा, तीसरा और चौथा, चारों टायरों पे ये प्रेशर जा रहा है, ठीक है ना। ये ब्रेक लाइंस क्या होती हैं, जिसमें से ऑयल जाता है, ऑयल पास होता है, ठीक है ना, इनमें से ऑयल गुजरता है, ऑयल गुजरा, ऑयल गुजर के यहाँ आएगा, ठीक है ना। ये आपका ड्रम बना हुआ है, ठीक है, ये आपके ब्रेक शूज़ बने हुए हैं, ब्रेक शू, और ये आपकी ब्रेक लाइन बनी हुई है काले वाली ब्रेक लाइन, ठीक है। ये फ्लूइड यहाँ आके ये जो बना हुआ है ना बीच में, इससे प्रेशर क्रिएट करेगा, इसमें फ्लूइड आएगा तो ये बाहर की तरफ धकेलेगा और इसको रोक लेगा। ऐसे सेम चारों टायरों में अलग-अलग दिशा में हो जाएगा, ठीक है ना। तो इन्होंने क्या किया कि यहाँ पे तो इसको ड्रम ब्रेक को दिखाया गया, ये ड्रम है, ये ड्रम है, और यहाँ पे ये क्या है, डिस्क है, और यहाँ पे क्या है, ये डिस्क है। अंतर क्या है इस दोनों में, देखो ज़्यादातर गाड़ियों में आप देखोगे ना आजकल तो आगे वाले ब्रेक जो होते हैं ना वो डिस्क ब्रेक आते हैं, ठीक है ना। आगे, आगे के ब्रेक, ठीक है, वो तो आने लगे आजकल डिस्क।
और पीछे वाले, पीछे वाले अभी भी मोस्टली कार में ड्रम ब्रेक ही आ रहे हैं। कौन से आ रहे हैं आपके? ड्रम ब्रेक ही आ रहे हैं। अभी मैं गाड़ी लेके आया एक्स यू वी थ्री हंड्रेड, उसमें एक अच्छी चीज़ है, इस प्राइस रेंज में जो गाड़ियाँ आती हैं उनमें सब में पीछे ड्रम ब्रेक है, पर इसमें चारों के चारों डिस्क ब्रेक है, ठीक है ना। डिस्क ब्रेक में ये समझा जाता है कि वो मतलब कंट्रोल करना ब्रेकिंग सिस्टम उनका ड्रम से ज़्यादा बेटर होता है, ठीक है ना। तो इसलिए मैंने सेफ्टी को भी थोड़ा महत्व दिया उसमें, ठीक है। तो इसमें ये कैलिपर आपका लगा हुआ है, इसमें सिलेंडर इसके अंदर लगा होता है, पैड लगे होते हैं, ठीक है, और इसको रोकता है। इसमें क्या होता है कि इसमें अंदर लगा होता है सारा कुछ, ये देखो, ठीक है ना। उसमें तो ऊपर लगा होता है, ये आपकी डिस्क हो गई, इस डिस्क के तो ऊपर लगा है यहाँ पे ऐसे, और ड्रम वाले में अंदर लगा होता है। आप देखो ध्यान से, है ना, ये रोकने का जो सिस्टम है ब्रेक शू वगैरह, इसमें तो अंदर लगा हुआ है और इसमें इसके ऊपर लगा होता है, ठीक है ना, जो इसको रोकता है। हमने जो देखा था, कहाँ दिखाऊँ आपको, पीछे डिटेल में एक जगह देखा था ना हमने, ये वाला रहा, आ, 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 इसमें टायर नहीं दिखा रखा ना, ये देखो टायर के दोनों ओर लगा हुआ है यहाँ पे, ये आपकी डिस्क है और इस पर ये ब्रेक पैड इसको यूँ रोक देंगे क्योंकि यहाँ फ्लूइड आके इसको प्रेशर देगा तब, ठीक है। तो इसमें इस डिस्क के अंदर नहीं लगा हुआ कुछ भी, अंदर नहीं लगा हुआ ना। अच्छा, अब वापस उसी में चलते हैं हम। हाँ, तो ड्रम वाले में क्या होता है कि ब्रेक शू और ब्रेक लाइन अंदर लगे हैं पहिए के, और वो ये ड्रम के, सॉरी, और ड्रम के अंदर से प्रेशर मार के रोकते हैं, और इसमें बाहर लगा होता है, वो बाहर से रोकता है। दोनों में फ़र्क देख लिया, वो बाहर से रोकेगा, ठीक है ना। ये ऐसे लगी होती है, यू यू क्लिप लगी होती है, बीच में डिस्क है घूम रही है और उसको यूँ पकड़ लेगा, डिस्क रुक गई। और उसमें ऐसे लगा होता है तो उसमें ऐसे ब्रेक पैड लगे होते हैं थोड़ी सी दूरी पे, जैसे ही प्रेशर पड़ता है ना तो ये लूज़ है ना बीच में, उंगली में दिखाई दे रही है, वो यूँ कर देंगे इसको, ठीक है, ये फ़र्क होता है। हिमांशु भाई कह रहे हैं कि सभी का रिप्लाई ना किया करो। चलो भाई, वैसे पढ़ाई डिस्टर्ब होती है, सही कह रहे हो, सभी का रिप्लाई करना भी नहीं चाहिए। क्वेश्चन तो आते ही रहेंगे, है ना, कुछ ना कुछ बच्चे पूछते ही रहेंगे। अगर मैं मतलब पढ़ाऊँ ना और ऐसे मुंह कर लूँ और अगर मैं जवाब देता रहूँ तो पूरा टाइम गुजर जाएगा, इधर देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, है ना, ये बात तो है। अच्छा, एक होता है मैग्नेटिक, मैग्नेटिक वाला ब्रेकिंग सिस्टम भी होता है, ठीक है ना। मैग्नेटिक मतलब चुंबकीय, चुंबकीय पावर से, ठीक है। तो इसमें अगर मान लो प्रेशर प्लेट अगर प्रेशर यूँ डालती है तो यहाँ का एरिया मतलब चुंबक या ऐसा कुछ लगा देते हैं, ठीक है ना, तो वो फिर प्रेशर प्लेट करने के बाद इस डिस्क की तरफ यूँ अट्रैक्ट होता है, मतलब एक रेंज होती है ना, जैसे कि भाई आपकी चुंबक यहाँ है और आप मान लो लोहा या आप नहीं, मतलब आपकी तरफ क्यों आएगी, लोहा या चुंबकीय पदार्थ जो होते हैं वो यहाँ पे है, तो यहाँ तक वो उसको नहीं खींच रही, पर एक उसकी रेंज होती है, अगर उसको यहाँ ले आओगे तब वो खींच लेगी उसको। तो वैसे ही जब प्रेशर प्लेट यूँ प्रेशर इस पर डालेगी ना, तो ये इस तरफ, मतलब इसका सिस्टम ऐसा बना होता है, ये थोड़ा इस तरफ आएगा, जैसे इसकी रेंज में आएगा तो ये मतलब इस डिस्क के ऊपर लग जाएगा, डिस्क के ऊपर लग जाएगा तो डिस्क रुक जाएगी, ठीक है। अच्छा, फौजी अर्जुन बड़े दिनों बाद आज दिखाई दिए हैं। और भी ब्रेकिंग, मतलब ये अलग अलग टाइप के ब्रेकिंग सिस्टम है, पता नहीं कितने इंपॉर्टेंट एग्जामिनर को लगे। वैसे मेन मैं आप बता दूं आपको कि आप देखोगे ना आजकल जो गाड़ियां जितनी भी चल रही है उसमें ये दो ही ब्रेकिंग सिस्टम आपको मिलेंगे। आपने भी देखा होगा, आपके बाइक में देख लो, आपकी गाड़ियों में देख लो, डिस्क और ड्रम ब्रेक का ही सिस्टम होता है, ठीक है ना। कई में ड्रम ब्रेक लगे होते हैं चारों ही, पुराने टाइम में सभी गाड़ियों में आते थे, अब भी छोटे लेवल की गाड़ियों में आते हैं। थोड़े से ज़्यादा पैसे की गाड़ी आ, की रेंज आती है तो दो डिस्क ब्रेक आ जाते हैं आगे वाले, पीछे वाले दो ड्रम रह जाते हैं। थोड़ा सा और अगर पैसा डालो तो चारों के चारों डिस्क ब्रेक आ जाते हैं, ठीक है। Thank you Hemant and thanks Pankaj. Kartik, अरे क्या हो गया, सभी <laughs> खुश हो गए हैं, ठीक है। बुक क्यों नहीं आ रही है आपकी? आप फ्लिपकार्ट पे आप कीजिए, हो जाएगा, फ्लिपकार्ट से आ जाएगा, ठीक है। लेट हो गए तो मनीष कोई बात नहीं, आप देख लेना क्लास, आपको समझ में उम्मीद करता हूँ कि आ जाएगी। चलो, आपके बाद मैग्नेटिक के साथ साथ एक एयर Brake System भी होता है। एयर Brake System कि हम हवा का, हवा की शक्ति का उपयोग करते हुए गाड़ी को रोक देंगे, ठीक है ना। ये कैसे होता है देखो, यहाँ पे होता है एयर फिल्टर। अब पता नहीं आपको ये लिखा हुआ दिखाई दे रहा है या नहीं दे रहा है ना, छोटा छोटा है। एयर फिल्टर का काम क्या होता है, लिखने की ज़रूरत नहीं है, साफ़ करना। हवा जो आएगी ना उसको साफ़ कर देंगे और साफ़ करके आगे कंप्रेसर में भेज देते हैं। कंप्रेसर क्या होता है, दबाव दबाता है वो, ठीक है ना, उस पर दबाव बनाता है। जैसे ही हवा को आप दबाते हो तो उसमें एनर्जी और हीट क्रिएट होती है उसमें ना, गर्म हो जाती है हवा और बहुत प्रेशर से आगे जाती है। तो हवा को दबाने के बाद यहाँ यहाँ गई रिजर्व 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 रिजर्वर रिजर्वर, ये अजीब सा नाम लिखा हुआ है, इसको हिंदी में कैसे लिखूं, रिजर्वर, ठीक है, जो भी इसका नाम हो। तो ये क्या करता है कि ये रिजर्व रखता है, जैसा कि इसका नाम है, ये हवा को हवा को रिजर्व रखता है।
रिजर्व रखेगा। रिजर्व किसके लिए रखेगा? आपके लिए, कि जब कभी आप ब्रेक अप्लाई करो, पुश करो, ठीक है ना, तो फिर ये इसको ब्रेक वॉल्व को आपको क्या करेगा, ये आ, ये अनलोडर वाल्व यहाँ पे लगाया हुआ थोड़ा सा, ताकि इससे हवा बाहर जाएगी, यहाँ रिजर्व होगी, यहाँ से ब्रेक वॉल्व से हवा जाएगी, हवा जाके ऐसे यूँ चली गई हवा, ठीक है ना। तो ये जो पिस्टन होता है ना, पिस्टन, ये ड्रम पिस्टन लगा हुआ है, तो इसमें हवा अगर इतनी सी जगह है और इसमें अगर बहुत सारी हवा जाएगी तो इतनी जगह है उसको यूँ कर देगी वो, है ना, हवा का प्रेशर जाएगा तो वो यूँ कर देगा, ठीक है ना। तो वो इधर और इधर इसको बाहर की तरफ मारेगा, तो ये जो आपके ब्रेक शू लगे होते हैं, ब्रेक शू, ठीक है ना, और ये नीले वाली क्या है आपकी ब्रेक लाइन है, इसको बाहर की तरफ खींचेंगे, किसकी तरफ, ये ड्रम की तरफ, और ड्रम को रोक देंगे, ठीक है। तो मतलब जो ऑयल जाता था, ब्रेक ऑयल जाके और प्रेशर बना के जो काम करता था, वही काम क्या कर दिया, एयर ने भी कर दिया, ठीक है। क्लियर बच्चों कि यहाँ से एयर आई, फिल्टर हुई, यहाँ दबाव पड़ा, यहाँ रिजर्व में थी, फिर उससे ब्रेक वॉल में होते हुए मैंने एक का समझा दिया, चारों टायरों में ऐसे ऐसे चली जाएगी, और इसको पिस्टन को, ड्रम पिस्टन, ठीक है, यहाँ ड्रम सिलेंडर लगा हुआ है, ये ड्रम पिस्टन लगे हुए हैं, ठीक है ना। ये काले वाला क्या है आपका पिस्टन, ड्रम पिस्टन है, और बीच में क्या लगा हुआ है, सिलेंडर। सिलेंडर किस लिए कि भाई हवा जाए किस में, ठीक है ना। सिलेंडर मतलब जगह है, कहीं तो हवा जाएगी, जाने की इतनी जगह थी, वहाँ ज़्यादा जब जाएगी तो वो यूँ होगा और वो रुक जाएगी, ठीक है। चलो भाई हो गया। और भी अच्छा एक और भी है भाई, ये कौन सा है, ये देखो, इसको देख लो, ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक ब्रेकिंग, या इसको इमरजेंसी Brake System भी बोलते हैं, इमरजेंसी ब्रेक। आजकल कई गाड़ियों में क्या होता है, इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी आ गई, इधर से गाड़ी ये आ रही है, इधर से गाड़ी ये आ रही है, तो आपस में जैसे ही डिस्टेंस कम होगा ना, तो जिसमें इमरजेंसी ब्रेक होते हैं गाड़ी में, वो गाड़ी अपने आप ही रुक जाती है, आप बेशक ना रोको, ठीक है। तो ये बड़ी गाड़ियों में जनरली होता है, नॉर्मल गाड़ियों में नहीं आता है, आज भी मेरी गाड़ी में भी नहीं है, ठीक है। इसके बाद क्या है, ये एक छोटा सा आपको लास्ट में और बता दें, ये हैंड ब्रेक है। क्या आ गया ये हैंड ब्रेक, ये भी एक तरह का ब्रेक, ब्रेक होता है और यूज़ होता है। हैंड ब्रेक की जो आपकी तार होती है ना, तार या केबल कह लो, लाइन कह लो, यो ये यहाँ जाके और ब्रेकिंग सिस्टम आपका जो होता है ना ड्रम वाला, उसी में जुड़ी होती है। जो हम ड्रम ब्रेक कर रहे थे उसमें मैंने दिखाई थी ना एक जगह, एक जो स्प्रिंग भी था और एक केबल थी, ठीक है, पार्किंग केबल लिखा हुआ था उसमें, पार्किंग ब्रेक केबल भी लिखा हुआ था कई जगह, ठीक है। कहाँ पे होगी वो, अगर हम ढूंढ पाएँ तो उसको, यहाँ पे होगी शायद, ये रही पार्किंग ब्रेक केबल, ठीक है ना, ये मैंने दिखाई थी। तो ये उसकी हैंड ब्रेक की होती है, ये भी ब्रेकिंग सिस्टम को रोकती है, पर ये थोड़ा रोकती है, पावर कम लगाती है, ठीक है बच्चों। तो Brake System के बारे में थोड़ा सा हमने जाना, थोड़ा ज्ञान अपना और बढ़ाना, आप सेल्फ स्टडी भी कीजिएगा, बुक में से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद फिर हम क्वेश्चन भी करेंगे। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, ठीक है, मज़े से पढ़िए, कल फिर मिलते हैं। Okay bye, tata.